आजकल हमें एक शब्द ज़्यादा सुनने को मिल रहा है जिसने सरकार और किसानों की चिंताएं बढ़ाई हुई है और ये केवल भारत में ही नहीं और कई देशों में अपना आतंक फैला चुके हैं। तो इस वीडियो में डिटेल में इसके बारे में जानेंगे। Locust या टिड्डे, ये शॉर्ट हॉर्न ग्रासहॉपर होते हैं जिसके पीछे के पैर थोड़े बड़े होते हैं और ये ग्रासहॉपर से अलग इसलिए होते हैं क्योंकि ये अपनी हैबिट और अपना बिहेवियर चेंज करते रहते हैं और इनमें ये एबिलिटी होती है कि ये बहुत दूर तक भी माइग्रेट कर सकते हैं। जनरली ये दो फेज़ में एग्जिस्ट करते हैं, पहला ये सॉलिटरी फेज में और दूसरा ग्रेगेरियस फेज में। सॉलिटरी फेज में ये अकेले रहना पसंद करते हैं और ग्रेगेरियस फेज में ये झुंड में रहना पसंद करते हैं। अब बात करें अपन इनके लाइफ साइकिल की, तो जो इनका लाइफ साइकिल होता है वो तीन स्टेजेस में होता है, एग, हॉपर, एडल्ट। तो बात करें इनके एग की, तो जो ग्रेगेरियस फीमेल locust होती है वो सैंडी ऑयल में दो से तीन जगह टेन सेंटीमीटर डेप्थ तक साठ से अस्सी अंडे देती है और इन अंडों का इंक्यूबेशन पीरियड दो हफ्तों का होता है। अब अंडे फूटने के बाद इनका सेकंड स्टेज स्टार्ट होता है instar one, instar two, instar three, instar four और इंस्टार फाइव। ये सारे इंस्टार में बॉडी का कलर और साइज़ दोनों चेंज होते हैं और ये ड्यूरेशन अप्रॉक्स ट्वेंटी टू डेज़ का होता है और ये एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग चेंज भी होते रहते हैं। इसके बाद इनको फ्लेजिंग कहते हैं, मतलब ये बड़े तो हो गए हैं लेकिन उड़ना नहीं सीखे हैं और ये मैच्योर भी अभी नहीं हुए हैं। अब बात करें एडल्ट स्टेज की, तो इसमें ये मैच्योर हो जाते हैं और ये उड़ने लायक हो जाते हैं और इनका ये पीरियड थ्री मंथ का होता है। अब बात करें अपन इनके स्पीसीज़ की, तो वर्ल्ड में कई प्रकार की स्पीसीज़ प्रेजेंट हैं, लेकिन इंडिया में मेनली सिर्फ चार प्रकार की स्पीसीज़ पाई जाती हैं। पहला desert locust, migratory locust, Bombay locust और ट्री locust. अब बात करते हैं Desert locust की, तो ये शॉर्ट हॉर्न ग्रासहॉपर ही होते हैं और इनको हॉली बुक, बाइबल और कुरान में मानव जाति का अभिशाप भी कहा गया है। इनके ग्रुप को स्वाम या बैंड्स भी कहते हैं। स्वाम, स्वाम मतलब झुंड होता है। जब ये उड़ने लायक हो जाते हैं तो इन्हें स्वाम कहते हैं और फ्लेजिंग से पहले जब ये उड़ नहीं पाते हैं तो इनके ग्रुप्स को बैंड्स कहते हैं। इनके एक झुंड में एक स्क्वायर किलोमीटर में पंद्रह करोड़ locust रहते हैं, जिसमें से चार से आठ करोड़ एडल्ट locust होते हैं। इनका एक छोटा सा झुंड भी एक दिन में लगभग तीस हज़ार लोगों का खाना खा सकता है। ये एक दिन में अपने वेट के बराबर का खाना खाते हैं, तो इनका वेट दो ग्राम का होता है। <clears throat> अगर अपन पाँच करोड़ के locust का एक झुंड माने तो ये लगभग सौ टन तक के खाने को एक दिन में खा सकते हैं और ये एक दिन में लगभग एक सौ पचास किलोमीटर तक ट्रेवल कर सकते हैं और ये अपने पॉपुलेशन को बहुत तेज़ी से बढ़ाते हैं और एक रिसर्च में पता चला है कि ये अपनी पॉपुलेशन को बीस गुना तक बढ़ा सकते हैं सिर्फ तीन महीनों में और ये टोटल लैंड सरफेस के बीस परसेंट तक फैल सकते हैं।
अब बात करें इनके मैसिव इन्वेजन की रीज़न की कि ये इतनी ह्यूज अमाउंट में क्यों आते हैं, तो इसका सिर्फ एक ही रीज़न है, क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज इसका सी इसका डायरेक्टली इम्पैक्ट इकोलॉजी पे पड़ता है। बात करें 2018-2019 की, स्पेशली 2019 में इंडियन ओशियन में रिकॉर्डेड साइक्लोन्स और स्टॉर्म्स आए थे। इस मैप में आप देख सकते हैं कि ये कुछ पार्ट साइक्लोन इंडिकेट कर रहा है और ये वाला एरिया हॉर्न ऑफ अफ्रीका है और ये गल्फ कंट्रीज़ है। तो जब साइक्लोन्स इस एरिया से टकराए थे तो यहाँ का टेम्परेचर और मॉइस्चर में चेंजेस हुए थे और ये चेंजेस इनके ब्रीडिंग के लिए फेवरेबल हो गए थे। तो जब साइक्लोन इस एरिया से टकराया तो यहाँ का टेम्परेचर और मॉइस्चर चेंज हुआ और इस चेंजेस से इनके ब्रीडिंग सीजन के लिए ये फेवरेबल कंडीशन बन गया, इसलिए ये ह्यूज अमाउंट में आ रहे हैं। केनिया में 70 साल बाद इतने ह्यूज अमाउंट में आ रहे हैं और सोमालिया और इथोपिया में ये 25 साल बाद आ रहे हैं। बात करें इंडिया की तो ये एक लिस्ट है, इसमें ईयर और झुंड की संख्या दोनों लिखा हुआ है। इंडिया में लास्ट मैसिव इन्वेजन 1993 में आया था जिसमें 172 झुंड आए थे। अब बात करें अपन मॉनिटरिंग एजेंसी की तो F A O food and agriculture organisation है, ये यूएन की एक बॉडी है। ये weather, ecological condition, satellite data और भी रिसोर्सेज का यूज़ करके हमको locust की इंफॉर्मेशन देते हैं। एफ ए ओ ने D L I S desert locust information service भी स्टार्ट की है। इसमें आपको locust, locust से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। स्क्रीन में इस वेबसाइट का कटआउट है जिसमें आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। और एफ ए ओ ने locust वॉच वेबसाइट भी स्टार्ट की है, इसमें आपको locust से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जैसे इस इमेज से आपको पता लग जाएगा कि एडल्ट स्वॉर्म कहाँ है और कितने किस एरिया में है और कितनी डेंजरस सिचुएशन में ये आने वाले हैं। अगर अपन बात करें कंट्री वाइज की तो इंडिया में L C R locust control and research department होता है जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर आता है। ये हमें locust की सारी इंफॉर्मेशन और अपडेट्स प्रोवाइड कराते हैं। अब बात करें अपन Warnings की तो 10 फेब 2020 को एफ ए ओ के सीनियर ऑफिसर ने कॉन्फ्रेंस की थी। इसमें उन्होंने वार्न किया था कि इस बार केनिया में ब्रीडिंग सीजन फेवरेबल है और उन्होंने अंडे भी दे दिए हैं और अप्रॉक्स 6 वीक में इनका नया झुंड आ जाएगा। और उन्होंने ये भी बताया था कि इस बार इनकी पॉपुलेशन 64 मिलियंस टाइम ज़्यादा होगी। अब बात करें कंट्रोल की कि हमें पता है ये ईरान पाकिस्तान से होके इंडिया आएंगे, तो हम इसको कंट्रोल क्यों नहीं कर लेते हैं। तो देखिए इसके कई सारे कारण हैं और इसका पहला कारण ये है कि ये बहुत ही लार्ज एरिया में फैले रहते हैं। Approx 16 to 30 million square kilometre तक ये फैले रहते हैं, इसलिए इनको पकड़ पाना बहुत ही मुश्किल होता है। और दूसरा मेन रीज़न है लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए ये टिड्डे बहुत ही घने जंगलों और दूर दराज के इलाकों से आते हैं जहाँ पर रोड नहीं होते हैं, इसलिए वहाँ पहुँच पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और बात करें अपन अदर्स रीज़न की तो locust को मॉनिटर करने के लिए अपने पास रिसोर्सेज भी लिमिटेड है और इनका कोई फिक्स्ड पीरियड नहीं होता है कि ये कब आएंगे कब नहीं आएंगे, अपन को पता नहीं रहता है।
इसलिए इस आउटब्रेक को प्रेडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। एट प्रेजेंट ऑर्गेनोफॉस्फेट केमिकल को स्मॉल कंसनट्रेटेड डोज में यूज़ किया जाता है, जनरली स्प्रे किया जाता है। ये अभी तक का बेस्ट मेथड है, मगर इतने बड़े टिड्डे दल को रोकने के लिए ये अभी भी लेस इफेक्टिव है। अब बात करें अपन इंडिया की, तो इंडिया में लास्ट ईयर गुजरात और राजस्थान में ये जुलाई के लास्ट में ये टिड्डे आए थे। तब तक मानसून आ जाता है, इसलिए ये बाकी स्टेट में एंटर नहीं कर पाए थे। लेकिन इस साल ये मिड मई में आ गए हैं और अम्फान चक्रवात के कारण ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में भी आ जाएगा और जुलाई के लास्ट तक इनका बहुत सा झुंड राजस्थान से आता रहेगा, जो बिहार उड़ीसा तक जाएगा और मानसून आने के बाद ये राजस्थान की ओर वापस चले जाएगा।
Hello guys, thanks for watching our YouTube channel. For wonderful journey of knowledge and art related contents, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon.